स्वागत है आप सभी का सतिंग आईटी आई के डिजिटल लर्निंग क्लासेट में मैं विक्की सारोग आज आपनों के सामने इंवर्यमेंट एजुकेशन के और जागकारियां देकर के आया आज का हमारे टॉपिक है नॉइस पॉलूशन ध्वनी प्रदूशन तो नॉइस पॉलूशन क्या है वातावरन में और करकस डॉणी या अंचाहे शोर को ही दॉणी पॉलूशन कहते हैं अथाथ करकस डॉणी या अंचाहे ध्वनी पॉलूशन करते हैं अथाथ शोर के रूप में समझेगे इसे भी शोर कहते हैं वाई ध्वनी पॉलूशन होता है ध्वनी पॉलूशन के कारण क्या क्या है द्वनी पॉलूशन के दो कारण है पहला है प्राकितिक कारण और दूसरा क्रिप्परिम कारण है द्वनी पॉलूशन के दो कारण होते हैं पहला प्राकितिक दूसरा क्रिप्परिम पहला कारण बादनों की गरद्या बिजली की गरगड़ा हड़ भूकम ज्वाला मुखिए पत्थरों का तोटना यह सभी वैसे कारण है जो कि प्रकृत्ति द्वारा होते हैं और इनकी आवाज से द्वानी प्रदूशन होता है दूसरा कारण है क्रिक्त्रिम अर्था माना मिल मिल कारण है इनमें शोर गारियों की आवाजें रेज या प्रयाद की आवाज वाई यानों की आवाज रेडियों टेली वीजन लावड स्पीकर्स ऐसे सभी यंद्र जो की मानों दिर्मित होते हैं और वो द्वानी उत्पन करते हैं उनसे द्वानी प्रदूशन होता है कि द्वानी प्रदूशन के दुस्त प्रभाव क्या हैं कि जब हम किती वेक्ति से बात कर रहे होते हैं और उस दोरां कहीं और तेज ज्वानी आती है या कोई तेज आवाज आती है तो हम सामने वाले वेक्ति की बात को नहीं सुन पाते हैं और उनकी बातों से हमारा ध्यान हड़ जाता है तो यह द्वानी प्रदूर्शन का एक महत्पूर प्रवावर जी जो कि हमारे जीवन में आते रखता है अथा द्वानी की प्रभन्त अधिक होना जिस्ते की मानों सामने वाले वेक्ति की आवाज को ना सुन पाते हैं दूसरा है अचानक शोर उत्पन होना अचानक शोर उत्पन होने से वह द्वानी हमारे शरीर में रखत को सिखाओं को प्रभावित करता है जिससे की ब्लड सर्प्लेक्शन धीमा हो जाता है और हमारे शरीर में बहुत सारे चेंजेस आने लगते हैं ताथ ही बहुत उच असकर वाले सोर से उच असकर वाले सोर से इज़ए गती बढ़ जाती है इज़ए गती बढ़ जाती है जिससे की हाई प्लड प्रेशर हो जाता है और हमें हर्ट अटेक आने के चांसे भी रहते है तीसरा है आँखों पर प्रबाव बहुत अधिक तेट वनी से हमारी आँखों पूतलियां चौड़ी हो जाती है और आँखों में चलन उत्तन भी होने रखती है मनुष्य 90देसिबल से अधिक की दवनी को आसानी से सहन नहीं कर पाता है और 90देसिबल से अधिक की दवनी दवनी प्रदुशन के रूप में कहलाने बगती है तो इस दौरान मनुष्ट के रख चाप में व्रिदी वे जाती है और मनुष्ट के शरीर में और अंचाहिप अद्दाव होने लगते हैं इससे मनुष्ट का सभाव भी चुचिड़ा हो जाता है और उस चुचिड़े पन से उसके जीवन में बहुत सारी नुकसान होते हैं नेश है मस्तिष्ट परस्त पहुत तेजवनी हमारे तंचक्या तंचकों प्रभावित करती है और उसके कारण से मस्तिष्ट पर असर पड़ता है हमारे सारी बिमारियां भी हो सकती है हमारे सरीर का संचालन खराब हो सकता है बहुत अधिक तेजवनी से हमारे अंतर स्राविक करंतियों पर असर पड़ता है इससे की हार्मोस का और नियंतरित संचालन सुरू होता है और वह असंतुलिक होका हमारे सरीर पर विविन प्रभावर डालते रहता है गर्वती महिलाओं पर असर पड़ता है गर्वती महिलाओं पर असर पड़ता है वैसे तो ध्वनी का निर्जिव वस्तों पर कोई असर नहीं पड़ता है खिर भी बहुत तेज ध्वनी से इमारतों पर दरारे आ सकती है बहुत तेज ध्वनी और विस्पोट के कारण इमारतें ढहर भी सकती है और हमारे आसपास के चीज़ों पर भी असर पड़ता है अब रहे ध्वनी प्रदुसर्ट के नियंदर के उपाए अर्थाथ दोनी प्रदुसन तो पड़ता ही जाता है पर उन्तुम हमें उसे नियंदित करना चाहिए और उनको नियंदित करने के उपाय करने चाहिए पहला है जागूत करना अर्थाथ हमा अपने आज पास के लोगों को ज्वानी प्रदुसन से होने वाले परिनामों के यह जागूत कर सकते हैं और इनसे बच सकते हैं दूसरा है कि हम घरों में उप्योग करने वाले उकर्मों में जैसे रेडियो, टीवी, लॉर्ड, स्पिकर्स इन सब को नियंक्रित आवाज में ही चलाएं और स्वयं भी दीवे स्वर में बोलें जिससे कि द्वानी प्रदुसन ना हो और हम उनसे बच सके साथ ही घरों में होने वाले सांस्कृतिक कारिक्रम, रवाहिक कारिक्रम या धार्मिक कारिक्रों में लॉर्ड स्पिकर्स का तेज प्रियोग ना करें इनसे कि गौनी प्रदुसन ना पहलें बहुत फैक्ट्रियों कमपनियों को ज्यादा आवादी वाले शेतर से दूर स्थाफित करना चाहिए ताकि उनकी ध्वानिया उस आवादी को प्रभावित ना परें साथ ही उन फैक्ट्रियों में काम करने वाले मज़्दूरों को भी इयर बट्स कप्रियों करना चाहिए या इयर प्लक्स कप्रियों करना चाहिए जिससे कि उन द्वनी से उनके काम पे असर ना पड़े मशीनों के रख रखाओं से हम अगर मशीनों के रख रखाओं अच्छे से करेंगे तो मशीने ज्यादा आवाज नहीं करेंगे जिससे की हम ध्वनी प्रदोस्तम से बच सकते हैं द्वनी प्रदोस्तम के बारे में विल्यादियों में छोटे चोटे बच्चों को सुरू से ही चांकारी देनी चाहिए जिससे की बहुत तेजना चिलना है, धीमे बोले और ध्वानी प्रदूसन के बारे में चागरूप हो सके और आगे चलकर ध्वानी प्रदूसन से बच सके तो आज के लिए पना ही ध्वानी बारे